तो कियाल चाल से स्रेकाल मैं हो नियोन मैनेरी गाईज आज हम लोग बात करने वाले एलविश आदफ के बारे में तो क्या है एलविश आदफ फिर से कुछ लीगल ट्रॉबल में पड़ गए जहां गाईज आज उनसर रेलेटेड ये वाला नियूज आया कि एक एडवोकेट ने उनके ओपर पुलिस कंप्लेंट फाइल कर दिया है क्योंकि वो काशि विश्वनाद टेंपल में जाकर अपना फोटोस खिचा रहे थे जहां पर अलाउड नहीं होता है ये सब करना येस जैसा कि आप देख सकते हो वो टेंपल विजिट किये थे फोटोस वाइरल भी गये है वहाँ से तो इसे को लेकर एक एडवोकेट है प्रती कुमार सिंग वो एलविश आदफ के ओपर कंप्लेंट फाइल करते वे बुले कि एलविश के ओपर अलड़ी काफी सारी क्रिमिनल केसे हुए वे हैं आज वो विजिट के थे काशी विश्वनाथ टेंपल को एंड डिस्पाइट यहाँ पर मोबाइल फोन्स बैंड है फिर भी वो फोटोस वगेरा लिए विद अ मोबाइल फोन इसको लेकर मैंने एक एप्लिकेशन सब्मिट कर दिया है तो जॉइंट सीपी ताकि एलविश एंड जो भी इसमें इंवाल्व थे उनके ओपर जल से जल में तो बताया था कि एजास खान अचानक से पब्लिक लिया कर क्लेम करने लगे कि एलविश एंड रजट उनको पर्सनली सौरी बोल चुके है अब रजट ने तो बोला कि हम लोग ने कुछ सौरी वगेरा नहीं बोलेंगे बड रीसल लिए कि इंटर्वी को दुरान जब उ मेरे पास voice note है मैं सुना नहीं सकता आपको क्योंकि किसी ने कोई वादा किया है वो दलाल को तो मैं कहीं गिंता भी नहीं उससे कोई लेना देना ही नहीं है वो तो कबसे phone करके भीक मांगा जा रहा है एजास भाई आप मेरे तो बड़े भाई हो अब maximum लोगों तो लग रहा सौरी से जबर्दस्थी लोगों को पकड़ के सौरी बुल आता है और अगर जिसे सौरी नहीं बोला जूटा के बोल देता है कि मेरे को सौरी बोला जबकि किसी ने इसको सौरी कभी नहीं हुए या टॉकिंग बाउट एजास खान तो उन्हें पूरव जा की मदर को सौरी बोला येस गाईज आप लोगों पते होगा पूरव जा उनके ओपर पैरिडी बनाये थे एजास खान काफी जादा गुस्सा हो गये थे और वो बहुत जादा परसनल चल गये थे उनकी मदर के बा कि शूटिंग वूटिंग छोड़ के दिल ली आना पड़े अब वो यहाँ पर सौरी बोल रहे हैं या फिर थ्रेटेन कर रहे हैं no one knows कि जिन लोग के आप आरिडी बनाते हो तो वह कैसे वे मिले थे अच्छे वे में या बुरे वे में तो पूरव जाव वहाँ पर नितेश तोनी एक फिटनेस इंफ्लेंसर है उनका एक्जामपल देते वे बोले कि इन्होंने बहुत अच्छे तरीके से पैरिडी को लिया था वो मेसेज भी किया थे आप खुद सुन लीजिये बहुत कुछ सीखना चाहिए तो शायद सही यहाँ पर वह एजास खान को भी बोल दिया कि भाई हेल्दी वे में पैरिडी को लेना सीखो बट एनिवेज चलिए बागे बढ़ते हम लोग बात करने वाले मुनावर फारुकी एंड अदनान 07 के बारे में मुनावर फारुकी पूरा हाइप कर दिये थे अदनान को बट अंदर जाके भाई पूरा फूस हो गए वो उनका परफॉर्मेंस कुछ भी खास नहीं रहा वो खाली चारी दिन रहे और उनको घर से एविक्ट कर दिया गया तो इसी को लेकर थोड़ा सा उन्होंने क्रिटिसाइज किया था इसक एक और पोस्ट उनर ने दिखाया जब कॉमीडियन रैप करने की कोशिश कर सकता है तो रैपर कॉमेडी करने की कोशिश क्यों नहीं कर सकता है जिसके बाद अदनान के मुनावर वो ट्विटर स्पेस क्लिप को शेर करते वे अपने ब्रॉडकास चैनल में ये वोइस मेसेज भी दिये चलती ट्रेन में नहीं चलने का भाई चलती ट्रेन में चड़ेंगे ना कभी-कभी मुंके बल गिरते नहीं है गूदा तो बीच में खाई के लिए खूदा बट लगता है कि मुनावर ये कॉंट्रूवर्सी को आगे बढ़ाने में बिलकुल भी इंट्रेस्ट नह ली आया था जिस पर अदनान कमेंट करके लाफिंग इमोजीज भी डाले थे दिखाते हुए कि वो बहुत हेल्दी वे में लिए बट लगता है यहाँ पर वो बस नाटकी कर रहे थे क्योंकि उनका हिस्ट्री भी आप लोगों पता होगा थगेश एक नॉर्मल सा रोस्ट कर दिये थे तो रात के तीन बजे उनको कॉल करके थ्रेटन करने लगे थे बट या टॉकिंग बॉट अदनान तो उन्होंने कहा कि बिग बॉस उन्हें टिशू पेपर की तरह यूज करके उन्हें हटा दिये उनका एक इंटव्यू आया जहाँ पर वो बिग बॉस के विक्श सारी लोग बोल रहे हैं कि यह वाला बिग बॉस सीजन 3 काफी जादा खराब है उतना जादा इंट्रेस्टिंग नहीं है और अब अपने इंस्टेग्राइम स्टोरी में यह लिखी बोलते हैं ना जो भी होता है अच्छे के लिए होता है थैंक यू गॉड फॉर सेविंग म लोग बात करने वाले पायल मलिक के बारे में तो पायल मलिक कुछ ट्रोलर्स के ओपर केस फाइल करने वाली है जहां इस तर रेलेटेड वो अपने इंस्टेग्राम में क्या बोली आप खुद सुल लीजिए बहुत जल्दी मिलने वाले है तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं हम लोग बात करने वाले थागेश एंड एंड एंबीए चायवाला के बारे में तो थागेश के नेक्स लफडा सेंट्रल एपिसोड के गेस्ट है एंबीए चायवाला येस वो रिवील करते वे एक ट्रेलर भी अप्लोड किये जहाँ पर आप लोग देख सकते हैं उनको इन्वाइट किया गया था और वही पनौती वाला चीज़ को लेकर वो लोग डिसकस कर रहे थे जिसके बाद थागेश के फैंस लोग कुछ ऐसे कमेंट्स करने लगे फिनाले एपिसोड ऑफ लफडा सेंट्रल दाउनफॉल अफ थागेश सून लफडा सेंट्रल बंद होने वाला है और थागेश को भी कही ना कई ये चीज़ का डर है तो वो पिंट कमेंट्स में लिखे लास्ट एपिसोड होगा क्या लफडा सेंट्रल का बट एनिवेश चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करन आजला के बारे में तो करन आजला एक इंडियन एथलीट का काफी बड़ा हेल्प किये जहां पर वो करन आजला को अफकॉर्स थैंक्यू बोले कि उनके वज़े से इतना बड़ा करजा खतम हो गया बटिया चलिए बागे बढ़ते हम लोग बात करने वाले एक बहुती वीर गैंग आया है जो कि घर में जाकर चोरी तो करते हैं बट वाइल डूइंग सो वो लोग पकोड़ा वगेरा बनाते हैं उनके किचेन में जाकर खाते हैं और फिर अराम सजाते हैं येस एक दो इंसिदेंस नहीं बताया जा रहा है कि six to seven houses के तरफ से complaints आया है और सब लोग सेम ही चीज़ बोले कि उनके किचेन में बरतन वगेरा गंदा था वो लोग खाना पका के अराम से खा के चोरी करके गए तो वहां के deputy commissioner of police के तरफ से statement तो आया है कि हम लोग ने patrolling को increase कर दिया है और वी आर वकिंग वरी हाड तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात काने वाले एक new unexpected rule के बारे में तो गैस करेला से वाला स्टोरी आ रहा है कि अब वहां के motor vehicle department ने announce कर दिया है कि अगर तो बाइक में दो लोग travel कर रहे हैं और वो लोग दोनों बात चीत कर रहे हैं then they can get fine yes वहां के motor vehicle department ने बोला कि हम लोग ने ऐसा measure इसलिए लिया है क्योंकि अगर तो rider pillion rider के साथ बात कर रहा होता है bike में तो वो लोग distract हो सकता है कि इसके वज़े से accident वगेरा हो जाए इसलिए इसको punishable बना दिया गया तो जो भी बात करते वे पकड़ाय जाए उनको fine भरना होगा तो चलिए बागे बढ़ते हम में search GPT एक उन्होंने example and illustration भी पोस्ट किया जैसा कि आप देख सकते हो कैसा होगा इसका user interface काफी smooth and बढ़िया लग रहा है और बहुत सारे लोग को लग रहा है कि अब google को finally एक अच्छा competitor मिला बाकी आपको क्या लगता है क्या ये google से compete कर पाएंगे मेरे को comments में जरूर बतान यो यो हनी सिंग ने complete कर चुके 7 million subscribers and finally शिमारु फिल्मी गाने ने complete कर चुके 69 million subscribers so many many congratulations to all of them तो चलिए कुछ international stories के बारे में बात करते हैं तो first of all में लोग बात करने वाले Elon Musk vs Mark Zuckerberg के बारे में any place anytime any rules तो ये वाला statement जब Mark Zuckerberg तक पहुचा तब वो threads में ये post किये are we really doing this again basically saying कि भाई ये same episode बहुत पहले हो गया था and fight हो नहीं पाया तो फिर से ये सब पंचायती start करना है क्या but या चलिए अब final story के बारे में बात करते हैं हम लोग बात करने वाले speed के बारे में तो speed एक बह parallel जा रहा है जो कि यहां पर मैं play नहीं कर सकता हूं जैसा कि आप देख सकते उनके father Lamborghini चला रहे थे और ये धीरे speed में नहीं है काफी speed में जा रहा है गाडी और वो perfect timing लेकर jump किये तो वही ही jumped over a car and ये चीज़ उनको भी scary लगा but लोग वहीं बोल रहे हैं कि भाई इतना dangerous stunt कर करने का जवरी नहीं है बाकी चल दोस्तों आज की वीडियो के लिए बस इतना है अगर आपको फीडियो थोड़ा सभी पसंद आया हो तो like कर देना चैनल को भी तक subscribe नहीं कियो तो जल्दी से जल्दी subscribe भी कर लेना news submission का link description में वहां से जाके आप कुछ news भेजोगे तो आपक क्रेडिट्स में मिल सकता है मेरे description में तो यह से support करते रहा है ना मिलते रेक्स वीडियो में तिल देन बाबाई